Hi everyone, welcome to my channel all about hair. कैसे हैं आप सब? आज मैं यहाँ पर इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही अच्छा पार्ट वेयर hairstyle और बहुत सिंपल तरीके से आप किसी भी फ़ंक्शन में कैसे भी बना सकते हो, कितने शॉर्ट हेयर में या मीडियम लेंथ हेयर में बना सकेंगे आप ये। और यहाँ पर देख रहे हो, सबसे पहले हम करेंगे crimping, ear to ear section निकालने के बाद। और क्रिम्पिंग मशीन में यहाँ वी एन जी की यूज़ कर रही हूँ। वी एन जी की मेरी आठ दस साल पुरानी क्रिम्पिंग मशीन है। आप चाहे तो आइकॉनिक की मिनी क्रिम्पिंग क्रिम्पिंग ले सकते हो, वेगा की ले सकते हो या रूट्स की ले सकते हो या नोवा की ले सकते हो। आपके बजट में जो भी आप वो ले सकते हो। और क्रिम्प करने से क्या बेनिफिट होते हैं, हमारे हेयर थोड़े हैवी लगते हैं और hairstyle बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बन जाते हैं। अगर कई बार प्रॉब्लम होती है कि आप hairstyle नहीं बना पा रहे या पफ नहीं बन पा रहा है तो क्रिम्पिंग करने के बाद बहुत आसानी से बन जाता है। तो क्रिम्पिंग के बेनिफिट होते हैं। और कोई भी मशीन या कुछ भी यूज़ करने से पहले अपने हेयर में हेयर प्रोटेक्टर का यूज़ कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, जिससे कि आपके बाल डैमेज भी नहीं होंगे। और बैक में हमने की थी पोनी, और पोनी के सभी हेयर को कर रहे हैं कर्ल। कर्ल कर रही हूँ मैं बी एन बी की अपनी कर्लिंग रॉड से, बी एन बी की है सॉरी। आप आइकॉनिक की भी ले सकते हैं, रूट्स की भी ले सकते हैं या वी एन जी की भी ले सकते हैं। तो इसके बाद करेंगे हम टीका सेट। अगर आपकी टीके की चैन लंबी है तो आसानी से बॉपिन से रुक जाएगा। अगर आपकी चैन लंबी नहीं है तो आप उसमें धागा बांध के भी काम चला सकते हैं। अच्छे से धागा, ब्लैक कलर का धागा बांधेंगे और उसे टाइट कर देंगे और पिन लगा लेंगे, इस तरीके से हो जाएगा। इसके बाद करेंगे hairstyle के लिए साइड पार्टिंग, क्योंकि मैं साइड में hairstyle बना रही हूँ आज, और बीच में बनाएंगे हम पफ। तो ज़्यादा हैवी पफ भी नहीं चाहिए इन्हें, बिल्कुल नॉर्मल hairstyle चाहिए और थोड़ा अच्छा चाहिए। तो आप इस तरीके का hairstyle इस तरीके से बना सकते हैं। बिल्कुल लाइट सा पफ करेंगे, विदाउट स्टफी, विदाउट किसी चीज़ के, ज़्यादा बैककॉम भी नहीं करेंगे। और यहाँ पर स्प्रे यूज़ कर रही हूँ मैं नोवा का, या आप ले सकते हैं ज्यूक का। अगर हार्ड लेना चाहते हैं तो ज्यूक यूज़ कर लेंगे, नॉर्मल लेना चाहते हैं तो नोवा यूज़ कर लेंगे। तो इस तरीके से चलेंगे और अब बना लेंगे पफ। और बैक में देख रहे हो मेरी गर्ल्स कर रही हैं कर्ल बी एन बी की कर्लिंग रॉड से, और अभी इसके बाद स्प्रे कर देंगे कर्ल्स में। कर्ल्स में क्या होता है कि बहुत आसानी से आपका जूड़ा बन जाता है, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। मैं बताऊंगी इसमें आप किस तरीके से जूड़ा बना लेंगे या ओपन हेयर भी रख लेंगे। और इस तरीके से हल्का हल्का सा कर लेंगे आप hairstyle, ये हो जाएगा हमारा। उसके बाद चलेंगे, लगाएंगे हम अपनी बॉपिन, और जहाँ से थोड़ा बहुत hairstyle ख़राब लगता है आपको तो थोड़ा टेलकॉम की सहायता से उठा लेंगे। इसके बाद लगाएंगे आप बॉपिन। तो बॉपिन करने के बाद हम फ्रंट में आएंगे। फ्रंट में आप देख लेंगे पहले आपको कैसा hairstyle करना है, कैसा नहीं करना है। तो यहाँ पर मैं ट्विस्टिंग करके ही दूंगी हल्का सा।
और उसके बाद फ्रंट में आ जाएँगे। आप देख रहे हो मैं ज़्यादा स्प्रे का यूज़ भी नहीं कर रही हूँ। यहाँ से पतला सा सेक्शन उठाएँगे अपने टेलकॉम की सहायता से और हल्का सा हेयर स्प्रे करना चाहेंगे तो कर लेंगे। और बैक की तरफ़ फोल्ड करेंगे हल्का सा और फिर से एक सेक्शन लेंगे। जैसे कि हम ट्विस्ट करते हैं, कई लोग सिंपल ट्विस्ट उठाते हैं, बट ये मैं यहाँ डीप में जाके करूँगी, थोड़ा थोड़ा सा ज़्यादा लूँगी गहराई वाले, और इस तरीके से ट्विस्ट करते चले जाएँगे। तो काफ़ी अच्छे लगते हैं ये hairstyle, मैसी में भी आ जाते हैं, सिंपल भी लगते हैं और अच्छे भी लगते हैं और आसान तरीके से बन भी जाते हैं। इस तरीके से कर लेंगे। इनको थोड़ा थोड़ा लूज़ ज़रूर करेंगे ताकि आपको खिंचाव महसूस ना हो और आपका hairstyle भी चिपका चिपका बिल्कुल ना बने। बैक तक इसी तरीके से कर लेंगे और अब लगा लेंगे बॉबी पिन। ये हो जाएगा हमारा फ्रंट का hairstyle. छोटे फ्रंट पे काफ़ी अच्छा लगता है और इस तरीके से बना लेंगे। यहाँ पर बैक में जाके बॉबी पिन लगाएंगे, क्रॉस करके बॉबी पिन लगाएंगे, सिंगल नहीं लगाएंगे क्योंकि कई बार होता है बॉबी पिन्स लूज़ होती हैं और आप अगर क्रॉस करके नहीं लगाएंगे तो वो लूज़ होके निकल जाएगी। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने कर्ल के लिए छोड़ा है और उसके बाद डाल लेंगे जुक का नो हेयर स्प्रे ताकि हमारा hairstyle सेट रहे। ज़्यादा देख रहे हो बिल्कुल भी उठाया नहीं है क्योंकि इन्हें बहुत नॉर्मल और सिंपल चाहिए था। और इधर साइड भी आप कर लेंगे इसी तरीके से। आप चाहे तो यहाँ पे सिंपल चोटी बना सकते हो फ्रेंच चोटी की तरह, आप चाहेंगे तो बिल्कुल ट्विस्टिंग इसी तरीके से उठा लेंगे जैसे कि कर रही हूँ। और देख रहे हो एक एक सेक्शन लेके ट्विस्ट करती जा रही हूँ। और फ्रंट में मैंने छोड़ा है थोड़ा सा लेयर्स के लिए। तो आप ये मेकअप लुक देखना चाहेंगे तो मैं Naturence beauty world पे अपलोड कर दूंगी नेक्स्ट डे, तो आप वहाँ पर चेकआउट कर लेंगे। और जितने भी मेकअप देखना चाहते हैं तो मेरे Naturence beauty world पर आप देख सकते हैं। फेशियल या कोई भी वीडियो आप देखना चाहें तो मेरी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। और ये हो जाएगा हमारा इस साइड का भी, इसको भी थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे और बैक में जाके बॉपिन से टक कर देंगे। पीछे हमारा बिल्कुल सिंपल hairstyle बनेगा, आप देखेंगे और काफ़ी अच्छा भी लगेगा। इसमें कोई आर्टिफिशियल हेयर का यूज़ नहीं किया गया है, कोई स्टफ़ी, कोई डोनेट या को, कोई एक्सटेंशन वगैरह कुछ भी। इस तरीके से करेंगे और ये हो जाएगा हमारा फ्रंट का hairstyle कंप्लीट। तो हम चलेंगे बैक की तरफ। बैक में जो हमारे पोनी में से गए थे हेयर उनको तो हमने कर्ल किया किया है, लेकिन जो हमारे फ्रंट hairstyle के भी कर्ल थे उनको भी अच्छे से हेयर स्प्रे कर लेंगे और फ्रंट वाले हेयर को कर देंगे हम कर्ल। इस तरीके से अपनी कर्लिंग रोड से थोड़ा सा हेयर स्प्रे डाल लेंगे। कई लोग बाद में डालते हैं हेयर स्प्रे, बट मैं थोड़ा पहले लगा लेती हूँ और आप लग जिस तरीके से करना चाहे कर लेंगे। ये आ जाएगा हमारा थोड़ा कर्ल। और बैक में भी देख रहे हो सभी हेयर को कर्ल कर दिया अच्छी तरह से। आप चाहें तो आप इन हेयर में जूड़ा भी बना सकते हैं और आप चाहें तो पोनी भी कर सकते हैं किसी तरीके से भी, या थोड़े से ओपन भी छोड़ सकते हैं अगर आप कुछ हैवी नहीं करना चाहते तो। ये फुल हेयर फ्रंट से देख लेंगे आप।
और बैक का मैं अभी दिखाती हूँ आपको। बैक में इस तरीके से है ये। आप चाहेंगे कर्ल हो गए हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। चाहे तो डोनट के ऊपर काफ़ी हैवी जूड़ा बना सकते हैं इसका। बस सिर्फ आपको टक करना पड़ेगा डोनट के ऊपर इनको हल्का हल्का सा। और आप चाहेंगे तो हेयर को उठा के धीरे धीरे कर्ल को जैसे हमने कर्ल किए थे उठा के इधर से उधर इधर से उधर लगाते जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और काफ़ी अच्छा लुक आएगा। और चाहेंगे तो थोड़े कर्ल ऐसे ही छोड़ देंगे जिसमें कि आपको थोड़ा मैसेज आया फंकी सा लुक मिल जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर हमारी बॉबी पिन भी कवर हो जाएगी और जो रबड़ बैंड डाला था वो भी बिल्कुल कवर हो जाएगा। आप चाहे तो पूरा इस तरीके से जूड़ा भी बना सकते हैं और आप चाहे तो इसी में थोड़ा सा हेयर खुले रह जाएं तो अपने जितने आसपास छोटे छोटे बाल थे उनको इस तरीके से टक कर लेंगे और जितने हमारे नीचे हमें लूज़ रखने हैं उन बालों को अलग से रख लेंगे। बट ज़्यादा अच्छा है थोड़ा सा ऊपर इस तरीके से बना दे तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा। हमारी रबड़ बैंड भी कवर हो जाएगी और हमारे हेयर भी ओपन रह जाएंगे। और अगर आपको ये अच्छा नहीं लगता तो एक्सटेंशन के द्वारा या डोनट के द्वारा और थोड़ा हैवी लुक दे सकते हैं। आप देखेंगे पीछे मैंने इनकी रबड़ को कवर कर दिया है और फ्रंट में इनके हेयर थोड़े से ओपन भी मिल जाएंगे इनको। तो ओपन हेयर में कर सकते हो, ये इतने से हेयर ओपन रख सकते हैं फ्रंट में करके या बैक में भी। और उसके बाद कर देंगे आप हेयर स्प्रे। इन कर्ल को मैं थोड़ा सा खोल दूंगी ताकि ये थोड़े हैवी लगे फिंगर के द्वारा। और ये हो जाएगा हमारा बैक का लुक। और ये इन्हें फ्रंट में करेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। और बैक से भी देख सकते हो, फ्रंट से भी देख सकते हो आप इनका लुक ये आएगा अगर आप इस टाइप का कुछ देना चाहते हैं। उसके बाद सारे में कुछ आर्टिफिशियल एक्सेसरी वगैरह लगाना चाहते हैं तो आप लगा लेंगे, उससे और ज़्यादा अच्छा लुक आएगा। अगर आप चाहते हैं आप नॉर्मल ही रखें, क्योंकि कई लोग पसंद नहीं करते कि ज़्यादा हैवी hairstyle हो या कुछ ज़्यादा ओवर दिखे, तो इस टाइप का hairstyle आप आसानी से बना सकते हो किसी भी फंक्शन पे, किसी भी पार्टी में। और ये है इनका प्रॉपर लुक। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें।
तीनों।
और मैंने इनको ड्रैप किया बिल्कुल सिंपल साड़ी।
उसी में गिर रही थी सब्जी उन्होंने छोड़ दी।
तो काफ़ी सारे कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जो भी मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं नए तो उनके लिए बहुत बहुत थैंक यू.